हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है आटी आई ग्यान यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आटी आई यानी सुचना का अधिकार के बारे में आटी आई का मतलब है राई टू इन्फोमेशन जिसे हिंदी में सुचना का अधिकार कहते हैं यह एक ऐसा अधिकार है जो हर भारत नगरिक को यह अधिकार देता है कि वह सरकारी विभागों से जानकारी मान सके तो चलिए जानते हैं कि RTI का उपयोग कब कैसे और कहा करें दोस्तों सबसब पहले जानते हैं आइटी आइक उपयोग कब करें दोस्तों आइटी आइक उपयोग सरकारी सुचनाओं की जरुरत हो तब कर सकते हैं जैसे किसी सरकारी, योजना, नीती, आदेश या रिपोर्ट के बारे में जानकारी चाहिए दूसरा यदि आपके किसी काम में देरी हो रही हो तो RTI का उप्योग करें जैसे अगर कोई सरकारी काम लंबित है या उसमें देरी हो रही है तो उसकी इस्तिती जानने के लिए आप RTI का उप्योग कर सकते हैं तीसरा है कोई समस्या या गर्वड़ी हो दोस्तों अगर आपको लगता है कि किसी सरकारी विभाग में भस्ताचार है या काम सही से नहीं हो रहा है तब आप RTI का प्रियोग कर सकते हैं चौथा अपनी सिकायत की इस्तिती जानने के लिए दोस्तों अगर आपने किसी विभाग में सिकायत दर्ज की है और उसकी इस्तिती जाननी है तो आप RTI का प्रियोग कर सकते हैं अब बात करते हैं कि RTI का उप्योग कैसे करें दोस्तों RTI का प्योग करने के लिए बहुत सरल परक्रिया है आए जानते हैं इसके स्टेप के बारे में पहला है RTI आवेदन लिखे दोस्तों सब से प्रिले आपको एक RTI आवेदन लिखना होता है इसमें आप अस्पष्ट और सम्षिप्त रूप में अकनी जानकारी मांगे दिहान दे कि भासा सरल हो और प्रस्ट अस्पष्ट हो उसके बाद समंधित विभाग को चुने यानि जहां आपको RTI आई लगाना है उस विभाग का चेन करना है ताकि आपका आवेदन सही जगह पहुँचे अब बात करते हैं RTI फीस के बारे दोस्तों RTI आवेदन के साथ आपको निधारित फीस भी जमा करनी होती है या फीस अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग हो सकती है परन्तु आमतोर पर यद्धा सुर्प्य की होती है और आप इसे डिमांड राफ्ट, इंडियन पूस्ट लोडर जिसे IPO कहते हैं या कुछ राज्यों में ऑनलाइन भी जमा कर सकते हैं उसके बाद हैं आवेदन को भेजना अब आप अपना अवेदन और फी सम्मंधित विभाग के पबलीक इंफोर्मेशन ओफिसर, PIO यानि लोग सुचना धिकारी को भेज़ते हैं इसे आप डाक के माध्यम से भेज़ सकते हैं या खुद जागर जमा कर सकते हैं अब बात करते हैं आर्टियाई का उप्योग कहां करें दोस्तों आर्टियाई को उप्योग आप किसी भी सरकारी विभाग में कर सकते हैं जैसे केंद्र और राज सरकार के विभाग में मंत्राले, विभाग या कायाले उसके बाद है अस्थानी निगाए यानि नगरबाली का जिला पंचायद, घ्राम पंचायद, इत्यादी इस्कूल, कॉलेज, में आप आटियाई का परियोग कर सकते हैं सेंक्षिंग संस्थान जो सरकारिय अनुदान से प्राप्त करते हैं उसके बाद है सावềnिक छेत्र चू्पकरम, यहां भी आप आटियाई इत्दायर करसकते हैं जैसे B.S.N.L.O.N.G.C. इत्यादीं, उसके बाद है नियाई पलिका आप नियाय पालिका, बेल नियाय से प्रक्रिया से सम्मदित जानकारी के लिए RTI का प्रियोग कर सकते हैं तो दोस्तों, RTI एक महत्पूर अधिकार है जो हमें हमारी सरकार से जवाब दही मांगने का अधिकार देता है इसका उप्योग सही तरीके से करने पर आप अपनी समास्याओं का समधान पा सकते हैं और सरकारी विभागों में पारदिश्ता भी ला सकते हैं आसा है कि यह वीडियो आपको RTI क उप्योग के पारे में जानकारी देने में सहय अक्सावित होगी मिलते हैं अगले वीडियो में जाएंग